नमस्कार दोस्तो हमारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो अगर आप लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब जरूर करें और सस्क्राइब करने के बाद बैल आईकेन पर क्लिक करके notification को उन कर ले ताकि के हम जो भी video upload करें आपको आशानी से notification द्वार मिल जाए दोस्तो आज हम आपको बताएंगे motor के bus का बार बार क्राब होना ठीक है motor के bus बार बार क्यों क्राब होते हैं उसके पीछे जोड़े क्या करण है तो कुछ कारण मैं आपको आज बताऊंगा वीडियो में तो ध्यानपूरक वीडियो को लाज तक देखें दोस्तो मोटर के जो बुश होते हैं वो कुछ इस तरह के होते हैं ये उसका परत होता है बुश का जबी परत घिस जाती है अंदर से तोनों साइडों से तब उसको मानते हैं कि बुस कट गया है ओर इसके अंदर एक सापत होती है इस बिलकुल fit होती है सटी होती है जब तक कि बिलकुल सटक के चल रही है जब तक बुसिंग सई है normal है लेकिन जब इसके अंदर gaf بن जाता है सापट और बुस के अंदर गैब बन जाता है दीला पड़ जाता है तब बोलते हैं कि बुस कट गया इस कंडिशन में क्या होता है जो रोटर है मोटर का यह जो मोटर का जो रोटर है यह वाला यह फिर स्टेटर मोटर का जो स्टेटर होता है उससे स्लोट जो होती है उससे टक कराता है पर मोटर फिर जाम हो जाती है असलोट गोम जाती है तो इस कंडिशन में हमको यह भुष बनवाने पड़ते हैं तो आज मैं इसका कारण बताऊंगा कि यह जो बुस है यह बार-बार क्यों कटता है क्या कारण होते हैं ठीक है दोस्तो सबसे पहला जो मेन कारण है वो डिपेंड करता है बुस के साइज पर ठीक है एक बुस है जिसका साइज इतना है ठीक है एक बुस है जिसका साइज इतना है अब देखिए दोस्तो जो ये छोटा वाडा बुस है इसके अंदर नोर्मल छोटी वाले सापट ही डलेंगी छोटी सापट डलेंगी इस रोटर में नोर्मल छोटी सापट ही होगी ठीक है इस तर तक कम चलेगा और जो लंबा बुस है यह डबल बुस का लगबक कारी करता है अकेला ही तो इसके अंदर जो सापट होती है वो लंबी होती है रोटर की ठीक है और सापट लंबी है और बुस भी लंबा है तो यहां पर बहुत ही धीरे धीरे यह बुस कटेगा स्लोली स्लोली य बुस जल्दी कर जाएगा एक, तो समर्शिबल मोटर के अंदर दो बुस होते हैं, बुस नंबर वन हो गया, उसके बाद बुस नंबर टू हो गया, कई मोटरों में एक बुस तो पिक्तल का होता है, एक बुस रबड का होता है, या दोनों ही बुस फिर पिक्तल के होते हैं, ऐ इस तरह से रोटर की जो सापठ है वो चलती है ठीक है तो जितने बड़े बुस और जितनी लंबी इसकी सापठ है उतना ही जादा चलेगा और जितनी छोटी सापठ जितने छोटे बुस उतने ही कम चलेगे तो ये तो होता है मोटर का पहला इसका कारण बुसिंग का ठीक है ये तो पहला हो गया एक मोटर में छोटा बुस है छोटी सापट है तो एक कम चलेगी एक मोटर में लंबे बुस है लंबी सापट है बड़ी सापट है तो ये ज्याद्दा चलेगी अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर तो एक कम्पनी के उपर डिमेंट करता है कौन सी कम्पनी के आपकी मोटर है उस हिसाब से बुष्ट चलते हैं ठीक है अलिमूनियम का जो रोटर होता है उसकी वज़े से भी प्रोब्लम आती है ठीक है और कारण हो और मैं दूसरा सेकिंड कारण में बता रहा हूं पानी का मोटर के अंदर कम हो जाना ठीक है यह मोटर है इस मोटर के अंदर यहां पर बुस लगा हुआ है यहां पर भी बुस लगा हुआ है इसके अंदर सापट है रोटर है ठीक है रोटर अब होता क्या है यहां पर वाइंडिंग होती है साइड में और इसके अंदर पानी बरा होता है अब ये पानी जो होता है ना मोटर के अंदर जो भरा होता है ये वाइंडिंग के लिए वाइंडिंग को ठंडा तो कता ही करता है साथ में बुस के अंदर ओल का कारी भी करता है अगर पानी बुस में नहीं होगा तो बुस बहुत जादा गरम होंगे घरसन जादा होगा उसमें और बुस बहुत जल्दी कटेंगी तो ये कारण होता है पानी का कम होना कई बार क्या होता है मोटर बार बार रिपेरिंग होती है जिससे उसमें पानी की समस्या हो जाती है लिकिज हो जाती है ठीक है जो मेकेनिक होता है उसको अच्छे से सैट नहीं करता है उसमें नई रबर और सील नहीं डालता है उसकारण बार बार उसका धीरे धीरे करके टपका टपका करके पाणी निकलता है फिर जब मोटर चलती है तो प्रेसर जाता होता है उस कंडिशन में पाणी और जादा निकलता है और उस कारण बुस में पाणी ना जाने के कारण कम जाने के कारण मोटर का जो बुस है वो धेरे धेरे बुसिंग खराब होती है बुसिंग कटती है सापट भी कटने लग जाती है तो ये दूसरा एक कारण होता है तीसरा जो है दोस्तो अगर मोटर आपकी ऐसी जगह लगी है जहां पर बजरी जाता है बजरी जाता है और वो बजरी धीरे धीरे आपके पंप के अंदर जा रही है तो पंप के जितने भी बुस हैं वहाँ पर उन सभी बुसों को डैमिज करेगी पूरा के पूरे पंप को बहुत जल्दी काट देगी खराब कर देगी और मोटर के अंदर अगर चली गई motor के bus के अंदर चले गई तो उसको भी कार देगी तो जितनी भी बजरी वारी जगह है जैसे पहाड़ी एरिया है वहापे बजरी टाइप के जादा होती है ठिक है? तो बजरी टाइप की मिट्टी होती है नीचे तो उस मिट्टी और बजरी का मिसरन होता है वो बुस के अंदर अगर चला गया उस कंडिशन में बुस बहुत जल्दी-जल्दी खराब होंगे फिर आप कितने ही अच्छे क्वालिटी के बुस लगवाओ ठीक इतनी अच्छे तरीके से बुस बनवाओ अगर मोटर की सील खराब है ठीक है सील खराब है मोटर की तो प्रोबलम होगी सील कौन सी वाली सील यहापकी मोटर है यहापे बुस लगा होता है यह उपर का हिस्सा है यहापे सील होता है उसका कारी होता है कि कुछ भी बाहर का अंदर ना जाए ठीक है अगर ये seal कमजोर है खराब हो चुकी है अपने बदली नहीं है अपने रिपेर करवाई ये मोटर बदली नहीं है तो यहाँ पर मिट्टी जाएगी इसके अंदर बुस के अंदर और मिट्टी बुस के अंदर जाएगी तो बुस में बहुत तेजी से बुस कटेगा ठीक है ऐसा ही सेकेंड बुस के साथ भी होता है ठीक है तो जितनी जादा मिट्टी जाएगी उतने ही जल्दी बुस आपकी मोटर का कटेगा तो ये seal की प्रोब्लम के कारण भी होता है कि बुस बार बार क्राब होने लगता है ठीक है बहुत जल्दी जल्दी बुस खराब हो जाने लगते है अगला पॉइंट है दोस्तो की जो बुस है आपने जो बुस डलवाई है वो बहुती जादा क्राब क्वाल्टी के हैं तो quality बहुती जरूरी होती है, ठीक है, quality बहुती जरूरी है, अगर खराब quality के आपने bus लगवाए हैं, सस्ते वाले bus आपने बनवाए हैं, ठीक है, तो वो bus जो होते हैं, बहुती कम चलते हैं, बार-बार कटते हैं, तो bus की quality पर भी depend है, छठा point है दोस्तो, कई बार क्या होता है, motor के जो carbon bearing होते हैं, thrust plate जो होती है, वो कटी होती है, खराब होती है, और जब motor बार-बार का, जो carbon bearing है, thrust plate पर चलती है, पंद होने पे, motor उस पे टकराती है, तो क्या होती है, खराब, thrust plate और bearing अपस में बहुत ज़्यादा vibrate करते हैं, जिससे motor में vibrate होता है, rotor में, और rotor में जैसे ही vibrate होता है, तो असर पड़ता है bushing पर, तो उस condition में बार-बार rotor का vibrate होने से, thrust plate bearing खराब होने से, बार-बार अगर rotor जो है vibrate करेगा, तो बुस पर इसका सीधा असर और एक कारण है दोस्तों, कि अगर आपकी motor का rotor है, वो aluminium rotor है, ठीक है, कोई तो copper rotor होता है, एक aluminium होता है, मैंने इस पर वीडियो भी बनाया था, बताया था, तो इसके अंदर जो छड़े होती है, अगर यह copper की है, तो copper rotor है, aluminium की छड़े है, rotor के अंदर, तो यह aluminium rotor है, अब दिक दिकत क्या है, कि जो छड़े होती है, aluminium की, यह धीरे-धीरे rotor आपका kharab rotor की बात किरना हूं, kharab rotor में धीरे-धीरे छड़े हैं, यह अंदर से निकलने लगती है, इसमें aluminium भणता है, वो aluminium धीरे-धीरे निकलता है, और आपके जो motor हैं, उसके bus नगा हूआ, यहाँ पर आपक कंडिशन में क्या होगा कि बहुत ही जादा अपे गरसन होगा बहुत ही जल्दी बुस कट जाएगा इस कंडिशन में ठीक है तो ये कुछ कारण होते हैं जिनके कारण आपके मोटर के बुस बार-बार खराब होते हैं आप बार-बार रिपेरिंग करवाते हैं बार-बार या छोटे साइज क्या है साइज बहुत ज्यादा मेक्टर करता इसमें साइज बहुत ज्यादा जरूरी है साइज देखना और फिर प्रोब्लम है कि जगह देखनी होती है कि किस जगह आपकी मोटर लगी है कहीं ऐसी जगह तो नहीं जहां पर बजरी जमना रेती जैसी जगह पे बुहुत जल्दी कटेंगे या फिर मोटर की सील कराब हो गए तो मिट्टी जा रही है तो बुश जल्दी कटेंगे उसकी QUALITY आपने रपेर करवाते वकर किस खराब उस लगा दी है मेकैनिक ने घटिया क्वालिटी के लगा दी है तो बहुत जल्दी करेंगे ठीक है चैन्ने वीडियो के साथ जाहिंज या भारत